दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan के साथ मैं उर्मिलेश। इस वक्त देश के पाँच राज्यों में चुनाव हो रहे हैं विधानसभा के, लेकिन लोकसभा चुनाव की जो पूरी की पूरी तैयारी है वह भी आखिरी चरण में है। बामुश्किल छह महीने हैं राष्ट्रीय चुनाव के, यानी प्रधानमंत्री narendra modi के लिए एक बड़ी परीक्षा की घड़ी। क्या वो तीसरी बार भारत के प्रधानमंत्री बनेंगे? क्या भारतीय जनता पार्टी फिर बहुमत में आएगी? ये परीक्षा है। इसीलिए वो राज्यों के, पाँच राज्यों के चुनाव को भी बेहद महत्वपूर्ण ढंग से ले रहे हैं। हालाँकि ये बात तो माननी पड़ेगी, जो आलोचक हैं बीजेपी के वो भी मानेंगे कि मोदी और शाह ये दोनों ऐसे नेता हैं जो किसी भी चुनाव को कम करके नहीं आंकते। जरूरत पड़े तो कारपोरेशन के इलेक्शन में भी बड़े-बड़े मंत्री उतार देते हैं, और विधानसभा में तो प्रधानमंत्री स्वयं चुनाव का चेहरा बन जाते हैं। कर्नाटक में तो देखा ही हम लोगों ने कि बोम्मई मुख्यमंत्री थे बीजेपी सरकार के, पहले की सरकार के, लेकिन चुनाव narendra modi के चेहरे पर कर्नाटक में बीजेपी ने लड़ा। ऐसा लगता था कि प्रधानमंत्री ही सब कुछ है। तो इस चुनाव में भी प्रधानमंत्री के हर जगह प्रधानमंत्री ही प्रधानमंत्री हैं। किसी भी राज्य में मुख्यमंत्री के तौर पे बीजेपी का कोई नेता दिखाई नहीं दे रहा है। वसुंधरा राजे भी नहीं दिखाई दे रही हैं rajasthan में, और न तो रमन सिंह दिखाई दे रहे हैं छत्तीसगढ़ में कि वही मुख्यमंत्री बनेंगे। बिल्कुल शिवराज सिंह चौहान तो सिटिंग हैं, मुख्यमंत्री हैं, लेकिन कोई ठिकाना नहीं कि मुख्यमंत्री के तौर पे अगर वो फिर से बीजेपी जीती तो वही बनेंगे, शायद नहीं बनेंगे, इसका भी इंप्रेशन पार्टी की तरफ से दिया जा रहा है। इस बीच में छत्तीसगढ़ का चुनाव, जिसे बीजेपी काफी जिसमें मुश्किल का सामना कर रही है, और माना यह जा रहा था कि कांग्रेस वहां पर बहुत अच्छी स्थिति में पहुँच चुकी है, शायद bhupesh baghel की सरकार फिर से रिपीट कर ले, लेकिन इस बीच में ऐसा लगता है कि इस बार विपक्ष को हराने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने अपना आखिरी दांव भी चल दिया है। ताबड़तोड़ ताबड़तोड़ केंद्रीय एजेंसियों के हमले हो रहे हैं विपक्ष के नेताओं पर। जी हां, हमले ही मैं कहूंगा, क्योंकि चुनाव के दरमियान छापेमारी, गिरफ्तारी, पूछताछ, ये कभी का रिवाज नहीं रहा है भारत में। आमतौर पे ये रिवाज नहीं रहा है, लेकिन यहां तो हर राज्य में हो रहा है। कभी छत्तीसगढ़ में ताबड़तोड़ छापेमारियां, कभी rajasthan में ताबड़तोड़ छापेमारियां। उन्हीं राज्यों में ज्यादा हो रहा है जहां पर संभावना भी तनिक दिखाई देती है कि भाई जीत भी सकते हैं।
और केंद्र के चुनाव को जीतने के लिए शायद भारतीय जनता पार्टी को लगता है कि इन राज्यों में भी कुछ को जीत करके हम साबित करना चाहेंगे कि हमारी लोकप्रियता बरकरार है। अब bhupesh baghel जो बहुत ताकतवर मुख्यमंत्री के रूप में कांग्रेस के उभरे थे, बल्कि कई राज्यों में वो चुनाव का संचालन करने जाते थे, लेकिन उनको घेरने के लिए 508 करोड़ रुपए के लेन देन का मामला एक सामने ला दिया गया है। और स्वयं बघेल को कोट करें अगर हम, तो मुख्यमंत्री बघेल ने कहा कि ED एक अनजान व्यक्ति के बयान के आधार पर उन्हें फंसाने की साजिश रच रही है और भारतीय जनता पार्टी को फायदा पहुंचा रही है। तो उन्हों, उनका सीधे ये आरोप है कि भारतीय जनता पार्टी को चुनाव में फायदा पहुंचाने के लिए ऐसा कर रही है। लेकिन फिर वो कहते हैं कि छत्तीसगढ़ में किसी की साजिश नहीं चलेगी, जनता हमारे साथ है, जनता कांग्रेस के साथ है। लेकिन जब मैं आपके साथ सामने ये बात कह रहा हूं तो हमारी जो जानकारी है कि rahul gandhi और narendra modi दोनों आज छत्तीसगढ़ के मैदान में आमने सामने होंगे। rahul gandhi रायगढ़ में और narendra modi संभवतः दुर्ग और भिलाई के इलाके में। देखना है कि दोनों नेता आज शाम तक क्या कहते हैं, या जब भी उनकी रैली होगी पता चलेगा कि वो ED के entry को लेकर ऐन चुनाव मतदान से पहले तीन दिन के बाद मतदान होना है सात तारीख को, पहला चरण, उसके पहले entry जो लिया है ED ने बड़े पैमाने पर, entry तो पहले से चल रही थी लेकिन यह है कि इसको बड़े पैमाने पर कि मुख्यमंत्री को ही घेर लो, इसका क्या नतीजा निकलता है, कितना फायदा होता है, कितना नुकसान होता है। कई बार ED के, ED के जो छापेमारियां होती हैं चुनाव के दरमियान, वो बीजेपी के लिए नुकसानदेह भी साबित हो जाती हैं। इस बार क्या होगा कोई नहीं जानता। और दूसरी खबर हमारी दोस्तों है इस बार की, वो ये है कि महाराष्ट्र में स्पीकर को जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने एक जो संदेश दिया कि भाई, एक जो आदेश दिया कि हर हालत में वहां पर विधायकों का जो मसला है शिवसेना के एक दर्जन से ज़्यादा विधायकों के दल बदल का मामला, पहला खेप जो अलग हुआ था जिसमें एकनाथ शिंदे स्वयं भी शामिल हैं, उस पर दिसंबर के आखिर तक फैसला ले लिया जाए। अब सवाल इस बात का है कि क्या राहुल नार्वेकर भारतीय जनता पार्टी के जो सदस्य रहे हैं, उसी के विधायक भी हैं, लेकिन वो स्पीकर हैं और उन पर यह आरोप लगता रहा है कि वो जानबूझकर डिले कर रहे हैं सारे मामले को। तो क्या ये नार्वेकर साहब इस बार सुप्रीम कोर्ट के दबाव में फैसला ले लेंगे और उसके बाद क्या सरकार सरवाइव करेगी? क्या एकनाथ शिंदे को मुख्यमंत्री पद छोड़ना पड़ेगा? इसको लेकर महाराष्ट्र में काफ़ी गहमा-गहमी चल रही है। इस बीच में महाराष्ट्र में मराठा आरक्षण को लेकर गहमा-गहमी थी, फिलहाल थोड़ी शांति मिली है क्योंकि जो उसके नेता थे उन्होंने अनशन को ख़त्म किया, लेकिन साथ में धमकी भी दे डाली कि अगर जनवरी में फर्स्ट वीक में अगर ये सब कुछ हमारा क्लियर नहीं हुआ तो हम फिर पूरे महाराष्ट्र में एक बड़ा आंदोलन करके दिखा देंगे। तो ले देकर महाराष्ट्र में जो शिवसेना, बीजेपी और एनसीपी अजित पवार ग्रुप की जो सरकार है वो एक गहरे संकट का सामना कर रही है। देखना होगा कि आगे क्या होता है। दोस्तों, तीसरी जो हमारी खबर है, बहुत महत्वपूर्ण खबर है, वो महुआ मोइत्रा के बारे में है। महुआ मोइत्रा ने एथिक्स कमेटी जो पार्लियामेंट ऑफ इंडिया की है उसमें अपीयर हुई वो, और उसका उन्होंने बहिष्कार भी किया। तो इस सप्ताह की एक बहुत महत्वपूर्ण ये खबर है, क्योंकि आरोप प्रत्यारोप जिस तरह खुलेआम लगाए गए, महुआ मोइत्रा ने कहा कि उनका एक तरह से वस्त्रहरण हो रहा था, एक तरह से उनको बे, बेइज्जत किया जा रहा था। किसी ने द्रौपदी के मामले में जो चीरहरण की बात थी उससे तुलना कर दी किसी माननीय सदस्य ने विपक्ष के। लेकिन विपक्ष के आरोपों के जवाब में भारतीय जनता पार्टी की सांसद अपराजिता सारंगी को यह कहते सुना गया कि महुआ मोइत्रा ने एथिक्स कमेटी के मेंबरान और खासकर उसके जो अध्यक्ष थे मिस्टर सोनकर, उनके साथ बदसलूकी उन्होंने की, एरोगेंट बिहेवियर उनका था, गैर शालीनता के साथ वो बोल रही थी। लेकिन डिटेल देते हुए महुआ मोइत्रा ने इन सारे आरोपों को खारिज किया और उनका ये कहना था, मुझसे ये तक पूछा गया कि किस होटल में कहाँ रुकी, कौन-कौन था, किसके साथ आप बात करती हैं, वगैरह वगैरह, तमाम तरह की बातें जो व्यक्तिगत थीं। उनका कहना है कि एथिक्स कमेटी का काम किसी भी व्यक्ति के की पूछताछ के तौर तरीके जो होते हैं उसको इस तरह नहीं पेश किया जाता, इस तरह नहीं पूछताछ की जाती है कि जैसे मानो वो अपराध की पड़ताल कर रही हो कमेटी। ये आपराधिक पड़ताल नहीं है। और उन्होंने वहाँ से वॉकआउट कर दिया और जितने अपोजिशन के मेंबरान थे वह भी उनके साथ निकल आए। इस सप्ताह की ये बहुत महत्वपूर्ण खबर है और इससे भी जुड़ी एक और महत्वपूर्ण खबर है कि अब तक ममता बनर्जी महुआ मोइत्रा के मामले में बिल्कुल खामोश थी। उनकी पार्टी की ओर से कोई बड़ा नेता भी नहीं बोल रहा था, क्योंकि लगता था कि दीदी नहीं बोल रही हैं तो हम क्यों बोलें। लेकिन दीदी ने यानी ममता बनर्जी ने साइलेंस तोड़ दिया और उन्होंने अपनी पार्टी के जो नेता हैं mahua moitra और दूसरे जो नेता उनके हैं मिस्टर मलिक, जो मिनिस्टर वहाँ पर हैं पश्चिम बंगाल सरकार में, उनका नाम है ज्योति प्रिय मलिक। इन दोनों के मामले में जिस तरह उनका उत्पीड़न किया है भारतीय जनता पार्टी ने, इसका जिक्र उन्होंने किया और उन्होंने साफ तौर पे दोनों नेताओं को डिफेंड किया और कहा कि उनके खिलाफ जो कुछ भी किया जा रहा है वो विंडिक्टिवनेस है, वो प्रतिशोध, राजनीतिक प्रतिशोध की भावना से प्रेरित होकर किया जा रहा है। मैं समझता हूं कि mahua moitra को इससे निश्चित रूप से बड़ी ताकत मिली है जब ममता बनर्जी उनके साथ खुलकर सामने आ गई हैं। और दोस्तों, इस सप्ताह की एक और खबर पर मैं जरूर टिप्पणी करना चाहूँगा और वो खबर है बहुत ही दिलचस्प है। nitish kumar इन दिनों कभी-कभी ऐसी बातें कह देते हैं कि जो इंडिया ब्लॉक यानी इंडिया गठबंधन के जो नेता हैं वो हतप्रभ रह जाते हैं, चकित रह जाते हैं। उनकी कई बातें सही होती हैं, लेकिन जो कहने का अंदाज है और पब्लिक में आकर उन बातों को उजागर करने का जो एक तरीका है, उस पर लोग स्तब्ध रह जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। तो उन्होंने इस सप्ताह एक बात कह दी कि कांग्रेस जो इंडिया ब्लॉक की सबसे बड़ी पार्टी है, india alliance की, वो इंडिया को भूल गई है। उनका इंडिया का मतलब india alliance. द्व्यर्थक भी था कि भारत को भी भूल गई है, ये भी आप कह सकते हैं, क्योंकि उनका एक इशारा ये था कि हमें तो भारतीय जनता पार्टी को हराने की बात सोचनी है केंद्र में, ताकि भारत को बचाया जा सके, इंडिया को बचाया जा सके, लोकतंत्र को बचाया जा सके। लेकिन ऐसा लगता है कि कांग्रेस पार्टी कुछ राज्यों के चुनाव में इतनी उलझ गई है कि इंडिया को भुला रही है। अब उनका इशारा यह था कि जो पार्टी सबसे बड़ी पार्टी है, जो लीड कर रही है, क्योंकि आप जानते हैं कोई कन्वीनर नहीं चुना गया है, तो एक कमेटी चुनी गई है, कमेटी में कांग्रेस के लोग ज़्यादा हैं और बल्कि वही एक तरह से आ, उसका संचालन भी कर रहे हैं। तो भोपाल में अगली बैठक इंडिया ब्लॉक की रखी गई थी, लेकिन वो बैठक नहीं हो सकी। तो nitish kumar इससे बहुत क्षुब्ध और नाराज थे कि भाई यार मीटिंग भोपाल में तय की गई, कांग्रेस ने तय किया और फिर उसको उन्होंने स्थगित कर दिया और कंसल्ट भी नहीं किया दूसरों से। तो ये जो तौर तरीका काम का है वो गलत है। देखिए, उनकी बात एक लेवल पर वाजिब है, लेकिन इससे कमजोर जो पक्ष है इंडिया ब्लॉक का वो उजागर होता है और जाहिर है इससे बीजेपी को ताकत मिलती है अगर इस तरह की बात सार्वजनिक रूप से कहा जाए तो, क्योंकि आलोचना, आत्मालोचना अगर की जा रही है तो आपस में हो तो वो फायदेमंद पहुंचाती, फायदेमंद होती है। अब बीजेपी के लोग आलोचना करते हैं तो अपने अंदर ही करते हैं।
तो ये जो अलायंस में जो आलोचना खुलकर nitish kumar ने कर दी, उससे काफ़ी दुखी तो लोग थे, लेकिन उन्होंने उन, उन पर कोई अटैक नहीं किया, किसी ने उनकी आलोचना नहीं की। हाँ, कांग्रेस पार्टी ने यह जरूर कहा कि nitish kumar जी का ये कहना सही है कि इंडिया ब्लॉक के लोगों को मिलना चाहिए था टाइम से, लेकिन वो संभव नहीं हो पाया क्योंकि हम लोग वाकई चुनाव में बहुत बिजी हैं। उन्होंने सच भी बता दिया। तो ये एक मामला, इसको लेकर मीडिया में काफ़ी अटकलें लगाई गई कि क्या nitish kumar फिर कुछ ऐसा कर देंगे जो चमत्कृत कर देंगे लोगों को। लेकिन नीतीश को जानने वाले जो लोग हैं नज़दीक से, उनका कहना है कि ये मीडिया या टीवीपुरम का, खास तौर पे टीवीपुरम जिसको मैं कहता हूँ, टीवीपुरम की ये अटकलें, जो उसकी एक समझदारी है, उसका एक जो स्टैंड है, जो वो एंटी अपोजिशन है, वो इस देश में विपक्ष की राजनीति के खिलाफ है। ऐसा लगता है कि वो सिर्फ और सिर्फ सत्ता पक्ष का ढोल नगारा पीटता रहता है टीवीपुरम। तो उसको एक तरह से वो अपनी शैली में nitish kumar की इस नाराज़गी का को एंजॉय कर रहा था। तो दोस्तों, आज NewsManthan में ये जो पहलू हैं मैं आपके सामने खबरों का ले, ले आना चाहता था। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।